जैसा कि हम जानते हैं, वर्ल्ड कप की तारीखों की घोषणा कर दी गई और सभी टीमें अपने अपने तैयारियों में जुट गई हैं और ऐसा ही कुछ हमें भारतीय टीम मैनेजमेंट के साथ भी देखने को मिल रहा है, जहाँ पूरी बीसीसीआई वर्ल्ड कप की तैयारियों में जुट चुकी है और प्लेयर्स का selection man to man marking के हिसाब से किया जा रहा है। ऐसे में चल रही तैयारियों में भारत ने पाकिस्तान को तवज्जो देते हुए इन तीन खिलाड़ी को भारतीय टीम के लिए खतरा बताते हुए टीम को चुनने में लग गई है। तो कौन है पाकिस्तान के वो तीन खिलाड़ी जो कर सकते हैं भारतीय टीम पर भारी और इन खिलाड़ियों को टैकल करने के लिए क्या है भारतीय टीम मैनेजमेंट का प्लान, बताएँगे आपको इस वीडियो में, तो जानने के लिए अंत तक बने रहिएगा हमारे साथ। गौरतलब है कि एक बार फिर से इस साल के अंत में भारत में ही क्रिकेट के महासमर यानी कि वर्ल्ड कप का आयोजन होना और इसकी शुरुआत का बिगुल भी बच चुका है। लेकिन भारतीय और पाकिस्तानी प्रशंसकों को तो वर्ल्ड कप ऐतिहासिक मुकाबले का इंतजार है, जो कि पंद्रह अक्टूबर को खेला जाना, यानी पाकिस्तान और भारत के बीच का वो मुकाबला जो किसी भी वर्ल्ड कप के मुकाबले से ज्यादा देखा जाता है। हालाँकि आपको बता दें कि हर बार का रिजल्ट वैसा ही रहता है। हर बार जब भी दोनों टीमें आमने सामने होती हैं तो पाकिस्तान को हार का ही सामना करना पड़ता है और यही कारण है कि अभी तक पाकिस्तान के ऊपर भारत का वर्ल्ड कप में अजय बढ़त बरकरार है और प्रशंसकों के बीच यही उम्मीद है कि इस बार के वर्ल्ड कप में भी कुछ वैसा ही देखने को मिलेगा जैसा कि हमेशा देखने को मिलता आया है। मगर विशेषज्ञों की माने तो भारतीय टीम के लिए इस बार पाकिस्तान को हरा पाना मुश्किल होने वाला है, क्योंकि उनकी तीन खिलाड़ी भारतीय टीम पर भारी पड़ सकते हैं। ऐसे में ये बताते हैं एक एक करके उन खिलाड़ियों के बारे में जो भारतीय टीम पर भारी पड़ने वाले हैं। तो बात करें पहले खिलाड़ी की, तो ये और कोई नहीं बल्कि बाबर आजम है। पाकिस्तान का ये कप्तान अपने बल्लेबाजी के लिए जाना जाता है और किसी भी टीम को अपने बल्लेबाजी के दम पर किसी भी टीम के गेंदबाजी क्रम की बगिया उधार कर रख देने का माद्या रखता है और यही कारण है भारतीय गेंदबाज भी इस बल्लेबाज को हल्के में लेते नजर नहीं आने वाले हैं। हालाँकि आपको बता दें कि भले ही इस बल्लेबाज की तुलना पाकिस्तानी प्रशंसकों के द्वारा लगातार विराट कोहली से की जाती आ रही है, लेकिन इसके बावजूद भी अभी तक बाबर आजम ने अपने बल्लेबाज से भी भारतीय गेंदबाजों को कुछ खासा नुकसान नहीं किया है। ऐसे में अब यह देखना दिलचस्प होने वाला है कि वर्ल्ड कप के दौरान खेले जाने वाले भारत और पाकिस्तान के बीच मुकाबले में किस तरह से ये बल्लेबाज भारतीय गेंदबाजी क्रम को परेशान करता नजर आता है। आपको बता दें कि इस लिस्ट में दूसरा बल्लेबाज रिजवान अहमद है, जो कि भारतीय टीम के खिलाफ बल्लेबाजी करते हुए टी वर्ल्ड कप में भी गेंदबाजों को परेशान करते नजर आए थे। हालाँकि भारतीय गेंदबाजों ने आउट कर पवेलियन का रास्ता दिखा दिया था, लेकिन तब तक उन्होंने भारतीय टीम को खासा नुकसान भी पहुंचाया था। इसमें आपको बता दें कि चाहे वो चैंपियंस ट्रॉफी हो या फिर हाल ही के दिनों में होने वाले एशिया कप, भारत ने जब भी पाकिस्तान से हार का सामना किया है तो उस समय इस खिलाड़ी ने पाकिस्तान के लिए बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए भारतीय गेंदबाजों को बहुत हद तक परेशान करने में सफलता पाई है। ऐसे में भारतीय गेंदबाज वर्ल्ड कप के दौरान होने वाले मुकाबले में इस बल्लेबाज को हल्के में लेने का बिल्कुल भी गलती नर्द करते नजर नहीं आएँगे। आपको बता दें कि इस लिस्ट में तीसरा नाम शाहिद अफरीदी का है, जो तेज तरार गेंदबाजी की वजह से कई दफा भारतीय बल्लेबाजों को परेशान करते नजर आए हैं, चाहे वो विराट कोहली हो या फिर rohitsharma। लंबे कद के इस गेंदबाज ने हमेशा ही भारतीय बल्लेबाजों को परेशानी में डालकर रखा है और यही कारण है कि भारतीय बल्लेबाज इस गेंद को संभल कर खेलते नजर आने वाले हैं। ऐसे में आपको बता दें कि हाल ही में चल रहे इंग्लैंड ब्लास्ट लीग में भी इस गेंदबाज ने अपनी गेंदबाजी का जबरदस्त प्रदर्शन करते हुए अपने पहले ही ओवर में चार विकेट लेकर इतिहास रच दिया था, जिसके बाद से ही अब भारतीय बल्लेबाजी पाकिस्तान को और भारत के बीच होने वाले मुकाबले से पहले इस गेंदबाज को ध्यान में रखकर प्रैक्टिस करते नज़र ज़रूर आएँगे। ऐसे में अब ये देखना दिलचस्प होने वाला है कि वर्ल्ड कप के इससे सबसे रोमांचक और ऐतिहासिक मुकाबले में भारतीय टीम किस तरह से पाकिस्तान को हराने में कामयाब हो पाती है और कैसे अपने पाकिस्तान के खिलाफ अजय रिकॉर्ड को बरकरार रखने में कामयाब रहती है। तो आपकी क्या राय है? क्या इन तीन खिलाड़ियों को अगर भारतीय बल्लेबाज और गेंदबाज सही से टैकल कर लें तो क्या भारतीय टीम वर्ल्ड कप के इस मुकाबले को जीतने में कामयाब हो पाएगी? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें और ऐसी शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।